क्या आप OLX का purana account खोलना चाहते हैं या login करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप आसानी से OLX का purana account kaise khole सकते हो या login कर सकते हो। सो इस वीडियो को पूरा देखिए।
सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में OLX को इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है। चले मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपको यहाँ दिखा दिया जाएगा। इस तरह से आपको यहाँ पर क्या करना है, अपने उस ईमेल आईडी को या फ़ोन नंबर को डालेंगे, login करेंगे जिस फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी से आपने OLX account बनाया हुआ था। आपको याद होना चाहिए। अगर याद नहीं है तो सभी फ़ोन नंबर सभी ईमेल आईडी से ट्राई करेंगे। चले मैं आपके सामने OLX का purana account login करता हूँ। कंटिन्यू विथ फ़ोन पर क्लिक करता हूँ क्योंकि मुझे याद है कि हमने अपने फ़ोन नंबर से OLX का account बनाया था। आपको भी याद होना चाहिए। अगर आपको याद नहीं है तो आप नीचे ईमेल पर क्लिक करके आप ईमेल आईडी को डाल करके चेक करेंगे, ट्राई करेंगे। मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ फ़ोन नंबर, आपको भी एंटर करना है। फ़ोन नंबर को डाल देने के बाद आपको यहाँ नेक्स्ट करना है। जैसे आप यहाँ नेक्स्ट करते हैं तो आपके सामने आपका यहाँ दिखा दिया जाएगा कि आपका यही account है, तो पासवर्ड डालिए। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है और आप पासवर्ड सेट किया हुआ है तो आपको यहाँ फॉरगेट your password पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर कुछ सेकंड होते हैं, आपको यहाँ पर वेट करना है। ओटीपी आएंगे, ओटीपी ऑटोमेटिक डिडक्ट भी हो जाएंगे। आपको यहाँ पर वेट करने के बाद नया पासवर्ड को बनाना है। चलिए मैं बनाता हूँ, आपको भी बना लेना है। पासवर्ड बना लेने के बाद आपको यहाँ सेव बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपको यहाँ पर पूछा जाता है कि आप यहाँ लोकेशन परमिशन को अलाउ कीजिए, आपको यहाँ अलाउ कर देना है। अलाउ करते हैं तो आपका purana account ओपन हो जाता है। आप यहाँ देखिए account सेक्शन पर क्लिक करते हैं और आप यहाँ देखते हैं तो आपका purana account आ जाएगा। अगर आपका ये purana account नहीं है तो आप दूसरे फ़ोन नंबर या दूसरे ईमेल आईडी से ट्राई करेंगे तो आपका purana account ओपन हो जाएगा। इस तरह आप आसानी से OLX का purana account को खोल सकते हैं या login कर सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.